हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की जो चर्चा है ये ये है आपके अपने मंथली love rashifal को लेकर के, और ये मंथली love rashifal है सितंबर 2024 का। और आज जो हम इस मंथली love rashifal की चर्चा करने जा रहे हैं वो चर्चा होगी जो हमारे वृषभ लगन राशि के मित्र हैं उनके विषय में, यानी कि जिनका टॉरस असेंडेंट बनता है, टॉरस असेंडेंट बेस्ड जो पर्सन्स हैं, चाहे आप महिला हैं चाहे पुरुष, उनके मंथली love rashifal सितंबर 2024 की चर्चा कर रहे हैं हम आपके साथ। और इस चर्चा के दौरान हम मुख्य तौर पे पांच बातों को लेकर के डिस्कशन करते हैं, जिसमें कि एक सिंगल जातक जो है, जिनकी लाइफ में अभी तक कोई मित्र नहीं आया है और आया भी है तो निकल के चला गया, उसके बाद आपके कहीं दूसरी किसी के साथ व्यक्ति के साथ संपर्क नहीं बने और आप आज भी 100% सिंगल हैं, तो आपको लेकर के ग्रहों का क्या कहना है, क्या इशारा है, क्या संकेत है कि भाई सितंबर 2024 क्या ऐसा संकेत दे रहा है ग्रहों की ओर से कि भाई आपकी लाइफ में भी कोई आपका मनपसंद मित्र आ सकता है या अभी और समय लगेगा। दूसरा कि अगर आप लिव इन रिलेशन में हैं या आपका कहीं अफेयर चल रहा है तो उसको लेकर के हालात कैसे रहेंगे, प्रोग्रेस होगी नहीं होगी, या कहीं आपकी उस रिलेशनशिप में ही तो प्रॉब्लम या समस्या पैदा नहीं हो जाएगी, ऐसा तो नहीं है, या कोई आपके बीच की रिलेशनशिप को डिस्टर्ब करने की कोशिश तो नहीं करेगा, या कोई भी ऐसा कुछ ऐसा कारण तो नहीं बन जाएगा कि जिससे आपके लिए परेशानी हो। तीसरा, अगर आप विवाहित हैं तो आपका महिला, आप चाहे महिला हैं या पुरुष हैं, आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, और अगर आप विवाहित भी हैं और कहीं आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो उसके हालात कैसे रहेंगे, और यदि नहीं है तो आप ये जानना अगर चाहते हैं कि क्या इस सितंबर 2024 में कुछ ग्रहों का ऐसा योग है कि आप मैरिज होने के बाद भी, आप मैरिड होने के बाद भी आपका कहीं दूसरी जगह कुछ एक्स्ट्रा मैरिटल का कुछ सिलसिला शुरू हो, तो उसके विषय में भी बताएंगे। और अंत में बताएंगे कि भाई अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, आज की डेट में आपका उनके साथ, अपने पर्सन के साथ किसी प्रकार का भी कोई कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है या नहीं हुआ है अभी तक, और अब आप इस ये जानना चाहते हैं कि क्या सितंबर 2024 आपके लिए सूटेबल रहेगा इन कार्यों के लिए, क्या आपका पर्सन आपके करीब आएगा या आपकी उससे मुलाकात होगी, या आपके बीच में दोबारा से एक अच्छा कॉन्फिडेंस दोनों को लेकर के आप एक दूसरे के प्रति बनेगा, तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में के दौरान करेंगे, अपने इस कार्यक्रम के दौरान। और सबसे पहले आइए आप वृषभ लगन राशि के जातकों के जो सिंगल जातक हैं उनके विषय में बात करते हैं और जानते हैं कि ये महीना सितंबर 2024 आपके लिए कैसा या किस प्रकार का रिजल्ट देने जा रहा है। तो साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि क्योंकि शुक्र जो है वो नीच अवस्था में है और नीच अवस्था में रहेंगे ये आपके फिफ्थ हाउस में 18 सितंबर तक। तो देखिए, मैं बहुत ही फ्रैंकली आपसे बात कर रहा हूँ, मैं इधर उधर की घुमा करके बातें नहीं करता। मैं आप वृषभ लगन राशि के जातकों से बहुत स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं मेरे प्रिय साथियों कि जो आपकी बुद्धि है, आप बेशक चाहे अब से पहले पिछले महीने की अगर बात करें, बेशक जिसको भी आप पसंद कर रहे थे उसके लिए आपके दिल में फीलिंग्स चाहे कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, लेकिन ये जो अब ग्रहों की स्थिति बन रही है 1 सितंबर से और 18 सितंबर के बीच, ये जो इशारा दे रही है, ये इसका संकेत सही नहीं है। किस रूप में नहीं है वो मैं आपको बता रहा हूं। आपकी ये बुद्धि को भ्रमित करेगा ये जो ग्रहों की स्थिति है शुक्र की विशेष रूप से आपकी बुद्धि को भ्रमित तो करेगा ही करेगा, बुद्धि को ये गलत कार्य के लिए प्रेरित भी करेगा, गलत कार्यों के लिए। चाहे आप कितने ही अच्छे इंसान क्यों ना हो, कितने ही एजुकेटेड क्यों ना हो, कितने ही कल्चरल व्यक्ति क्यों ना हो, लेकिन ये क्योंकि ग्रह ही तो सब कराते हैं जीवन में, तो ये जो पीरियड है आपको बहुत संभल करके रहना है। हमारी जो बात आपसे करने का पर्पस है वो यही है कि हम ये बता सकें कि आपको एक तारीख से और 18 तारीख के बीच में बहुत ही शांत रहना है। किसी प्रकार की भी कोई एक्टिविटी आपने नहीं करनी, क्योंकि ये जो ड्यूरेशन है 18 सितंबर तक का, इसमें आपकी बुद्धि को मैं बता चुका हूं भ्रमित तो होगी ही होगी, साथ में आपकी बुद्धि को ये भ्रष्ट भी करेगा, गलत रास्तों पर ले जाने की आपको आपको प्रेरित करेगा ये गलत रास्तों पे। कुछ गलत डिसीजंस भी आप ले सकते हैं, और गलत डिसीजंस जैसे कि फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल कि मान लीजिए आपका मित्र है, आप उसको बहुत अच्छी नज़रों से देखते थे, आपके दिल में उसके लिए रेस्पेक्ट, प्यार सब कुछ है, लेकिन ये जो 18 दिन है ना, इसमें ये ऐसी स्थिति पैदा कर देंगे ये ग्रह कि आपके दिल में जो वो सब चीज़ें थीं, जो सेंटिमेंट्स आपके थे, वो सब चेंज हो जाएंगे, भावनाएं सारी बदल जाएंगी और आप अपने उसी मित्र को कुछ दूसरे नज़रिए से देखना शुरू कर देंगे, जो कि जिसको कि गलत दृष्टि से भी कहा जाता है कि भाई गलत दृष्टिकोण है आपका, उसको लेकर के गलत राय है आपकी उसके विषय में, ऐसा व्यक्ति वो नहीं है जैसा कि आप उसको मान करके चल रहे हैं या सोच रहे हैं।
तो कुछ इस प्रकार का कि भाई कोई बात नहीं है, मित्र तो आते रहेंगे जाते रहेंगे, कुछ इस प्रकार की बुद्धि कर देंगे ये। मैं तो आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, या कुछ और भी कुछ हो सकता है अलग। मतलब ये नीच का ग्रह है तो कुछ भी गड़बड़ कराएगा। तो यहां पर आपको अपनी बुद्धि को बिल्कुल एक तरीके से बैलेंस करके चलना है, सेंट्रल में रखना है, एकदम कोशिश यही रखनी है कि मेरे द्वारा कोई भी गलत डिसीजन या गलत कार्य ना होने पाए। ये चीज़ के लिए हम आपको सचेत और सावधान कर रहे हैं। और मैं आपको छोटा सा एक हिंट भी दे चुका हूं कि आपको उसी के उसी मित्र के विषय में जिसके बारे में आप इतनी अच्छी राय, इतनी अच्छी ओपिनियन रखते हैं, इतना अच्छा व्यू पॉइंट रखते हैं, उसी को लेकर के आपके मन में कुछ गलत ख्यालात भी पैदा हो सकते हैं, कुछ गलत विचार भी आ सकते हैं। कह रहे कुछ नहीं, ठीक है, देखते हैं, एंजॉय करते हैं, तो जो कि गलत है एक तरीके से, सही नहीं कहा जाएगा। तो साथियों, 18 सितंबर के बाद ग्रहों की स्थिति बदलेगी और 18 सितंबर से लेके और 30 सितंबर के बीच का जो टाइम है, इसमें आप थोड़ा सा चीज़ों को समझेंगे, अपने उस मित्र को लेकर के भी समझेंगे और अपने उस मित्र की अगर कोई मजबूरी भी है या कोई ऐसी बात भी है या जो कमी आपको उसमें पहले दिखाई दे रही थी पहले 18 दिन में सितंबर के, वो भी गलतफहमियां आपकी दूर होंगी कि नहीं भाई मैं ही गलत समझ रहा था कि ये कुछ इस टाइप का व्यक्ति है, मेल या फीमेल जो भी है, करेक्टरलेस है या क्या है, तो मैंने भी अपनी विचारधारा उसी के अकॉर्डिंग बदल ली थी, मैं ही गलत था, मेरे पास इंफॉर्मेशन गलत थी, या जो मैंने देखा वो गलत था, वो सही नहीं था, मैं कुछ देख करके कुछ और अंदाज़ा लगा गया। तो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं और होंगी ग्रहों के आधार पर। लेकिन 18 सितंबर के बाद से लेकर और 30 सितंबर तक का जो समय है, इसमें आप काफ़ी विवेक का परिचय देंगे, बुद्धि का परिचय देंगे। और बुद्धि का परिचय दे, देने का मतलब है कि आप बुद्धि के द्वारा ही चीज़ों को समझते हुए आगे बढ़ेंगे और उसमें फिर आप जो भी डिसीजन लेते हैं या जो एक्शन लेते हैं वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। और जो आप वो डिसीजन लेंगे उससे आपका जो वो मित्र है, जब वो आपको इस अवस्था में देखेगा या ऐसा कुछ आपकी आपकी सोच जो है अगर उसका पता उसको लगेगा 18 सितंबर के बाद की जो सोच है, तो उसके दिल में भी आपके प्रति एक प्यार और रेस्पेक्ट आएगा कि भाई अच्छा है, चलो विचार बदले, एटीट्यूड चेंज हुआ, अब पॉजिटिव एटीट्यूड है। तो चीज़ें 18 सितंबर के बाद मैं देख पा रहा हूं कि कुछ पॉजिटिव दिशा में जा रही हैं, मतलब सकारात्मक दिशा में जा रही हैं, सही दिशा में, राइट डायरेक्शन में चीज़ें चल रही हैं। और इससे कहीं ना कहीं आप अपने इन संबंधों में आगे बढ़ेंगे। तो जो भी पॉजिटिविटी है, जो भी गुड रिजल्ट्स हैं, वो 18 सितंबर के बाद ही हैं सिंगल जातकों के लिए। अब बात करते हैं कि अगर आपका कहीं रिलेशन चल रहा है, आप रिलेशनशिप में या आपका अफेयर चल रहा है, तो प्रिय साथियों फिर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर अपने उस रिलेशनशिप में हैं या किसी के साथ भी हैं तो ये महीना पहले 18 दिन आपके लिए बिल्कुल सही नहीं है। आपका उनके साथ कोई विवाद भी हो सकता है या आपको अपने गलत कार्य, कोई ऐसा ले, गलत डिसीजन ले सकते हैं या गलत कार्य कर सकते हैं जिसके लिए बाद में आपको पछताना भी पड़ेगा। तो बहुत सोच समझ करके जो भी करना है बहुत सोच समझ करके चलें, करें। अपमानित भी हो सकते हैं, आपके मान सम्मान में भी कमी आ सकती है। तो यहाँ पर ये चीज़ें देखना ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, रिलेशनशिप जब होती है किसी के भी साथ आप करते हैं, कोई भी मेल हो या फीमेल हो, तो खाली ऐसा नहीं है कि भाई बस हो गई रिलेशनशिप और अब रह रहे हैं, अब ठीक है, अब जो कर रहे हैं वो ठीक है, ऐसा तो नहीं होता। आपका जो वो मित्र है वो आपसे क्या चाहता है, किस प्रकार की आपसे एक्सपेक्टेशंस रखता है, इन बातों का भी आपको ध्यान रखना होगा। उनके सेंटीमेंट्स को भी आपने रेस्पेक्ट पे करना है। खाली अपनी अपनी बात थोपना या अपने हिसाब से ही सारे कार्य करना, तो फिर तो नेचुरली है कि रिलेशनशिप में गड़बड़ होगी ही होगी। तो इस बात की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो आपको बहुत संभल करके चलना है। लेकिन 18 सितंबर के बाद जो है आप भी रियलाइज़ करेंगे कि मैं जो कर रहा था वो गलत था, मैं ही सही नहीं था। ये चीज़ आपको स्वयं को रियलाइज़ होगी। शादी का, विवाह का योग नहीं है पूरे महीने, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। अगर आप कोई विवाह करने की प्लानिंग आपकी चल रही है उसके लिए। अब बात कर लेते हैं वैवाहिक जीवन की। तो वैवाहिक जीवन तो पूरे महीने बहुत ही सुखद है आप वृषभ लगन राशि के जातकों का।
मैं इसमें कोई कमी नहीं देखता हूं। पूर्ण रूप से उसका पूरा लाभ, पूरा सुख और आनंद आप ले रहे हैं। जीवन साथी के साथ अपना सुखद पल आप व्यतीत करेंगे पूरे महीने। वृषभ लगन राशि के जातक, अब आपसे बात करते हैं कि साहब, अब आप पूछना चाहेंगे कि हम तो शादीशुदा तो ज़रूर हैं, लेकिन क्या इस महीने कोई पॉसिबिलिटी है कहीं होने की? देखिए, पॉसिबिलिटी से मैं इनकार नहीं करता हूं, लेकिन पॉसिबिलिटी ये ऐसी है कि इसमें झमेले ज़्यादा हो जाएंगे। यानी कि वो कहते हैं ना कि इतना कुछ होगा नहीं जितना कि आप फ्री में बदनाम ना हो जाएं कहीं। इतना आप करेंगे नहीं जितना कि बदनामी आपके सर पे आ जाएगी। लोग मुंह पे नहीं बोलेंगे, पीछ पीठ पीछे बोलेंगे। तो इसलिए अभी आप दिमाग से ये चीज़ निकाल दें। और जो पहले से रिलेशनशिप में है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है जिनका, उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ वृषभ लगन राशि के जातकों के लिए, बेशक आपका पहले से चल रहा है, मैं इस बात से आपकी दो राय नहीं करता, चल रहा होगा बिल्कुल, अगर आपका मानना है तो मैं आपकी बात को ही आगे बढ़ा रहा हूँ। देखिए, ये महीना कुछ ऐसा संकेत दे रहा है, या महीनों के ग्रह, इस महीने में जो ग्रहों की स्थिति है उसकी बात करें, कुछ इस प्रकार के संकेत हैं कि आप किसी भी सूरत में देखिए, ना तो आप अपने वैवाहिक संबंधों को ही खराब करेंगे, करना चाहेंगे, और ना ही आप अपने मैरिटल अफेयर्स को, लेकिन आप दोनों के बीच में एक ऐसा बैलेंस बनाने की कोशिश करेंगे, और जो आपकी मैनिपुलेशंस होंगी वो भी बहुत काबिल तारीफ होंगी, और आप दोनों चीज़ों का ही बैलेंस करके चलने की कोशिश मैंने कहा करेंगे दोनों चीज़ों के बीच में, और अच्छा बैलेंस कर पाएंगे। और कहीं ना कहीं आप जब अगर ऐसा महसूस करेंगे कि भाई ये थोड़ा गलत हो जाएगा अगर मैं अपने उस फ्रेंड के साथ कहीं चला जाता हूँ या कुछ ऐसा होता है या मिलता हूँ या, तो अपने आप को आप नियंत्रण भी करेंगे, अपने आप को कंट्रोल भी कर लेंगे। तो बहुत अच्छे ढंग से मैनेज करेंगे आप चीज़ों को, इसमें कोई दो राह नहीं है। अपने वैवाहिक जीवन भी हो चाहे आपका एक्स्ट्रा मैरिटल हो, और बहुत संभल करके चलेंगे। अंत में बात करते हैं कि भाई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की स्थिति कैसी रहेगी। तो प्रिय साथियों देखिए, <clears throat> मैं आपसे बहुत क्लियर और स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं कि आपका अगर मित्र, अगर आपका मित्र, मैंने अगर कहा कि अगर आपका मित्र आपसे बात करने के मूड में नहीं है, आपसे मिलने के मूड में नहीं है, ऐसा आपका सोचना है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, अगर आप ऐसा सोचते हैं कि वो आपसे बात नहीं करना चाहता, वो आपसे मिलना नहीं चाहता, उन्होंने आपको क्या कहते हैं सोशल मीडिया पर भी ब्लॉक करके रखा हुआ है वगैरह वगैरह, तो यहाँ पर आपको इरिटेट होने की आवश्यकता नहीं है हुजूर। आप बिल्कुल इरिटेट ना हो, और इरिटेट तो हो बिल्कुल ना हो, साथ ही कोई गलत ऐसा डिसीजन ना ले लें भावनाओं में बह करके।
आपके द्वारा कोई भी डिसीजन लिया हुआ, गलत डिसीजन लिया हुआ, आपके जो भी थोड़े बहुत कोशिशें हैं जो चल रही थी पहले से, उन पर भी पानी फेर देगा और आगे के लिए चीज़ें और उलझ जाएंगी, मुश्किल आपके लिए और ज़्यादा पैदा हो जाएंगी। और बेहतर यह है कि 1 सितंबर से और 18 सितंबर तक तो आप बिल्कुल शांत होकर के बैठ जाइए। आप सोचिए ही मत कि वो आपके बारे में क्या सोच रहा है, नहीं सोच रहा है, उसने आपको रिजेक्ट करा है या आपको एक्सेप्ट कर रहा है, वो कुछ नहीं सोचना आपने। जो भी आपने कार्रवाई करनी है वो करना है 18 सितंबर के बाद। और 18 सितंबर जब निकल जाएगा, 18 सितंबर के बाद जब आप उनकी ओर बढ़ेंगे तो आपको कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स भी आपके सामने अवश्य आएंगे। चाहे उनके कोई, उनकी ओर से किसी प्रकार का संकेत हो या कोई बात हो जो आपको पता लगे या कोई मैसेज आए आपके पास, लेकिन ये सब चीज़ों की संभावना जो बनेगी वो 18 सितंबर के बाद ही बनेगी साथियों। 18 तारीख तक आप कोई भी ऐसी हिमाकत, मैं तो हिमाकत कहूँगा, ये हिमाकत इसलिए कह रहा हूं मैं कि आपके द्वारा कोई भी लिया गया डिसीजन या एक्शन आपको परेशानी में डाल देगा। ऐसी ग्रहों की स्थिति है, ऐसा ग्रहों का संकेत है। तो मैं बार बार इसीलिए आपको कोई भी कार्य करने के लिए मना कर रहा हूं, शांत रहने के लिए कह रहा हूं। 18 के बाद आप जो भी कार्य करेंगे बहुत सोच समझ करके करेंगे, कम से कम अपनी बुद्धि का तो पूरा सदुपयोग करेंगे ही ना, चीज़ों को समझने की भी कोशिश करेंगे, उनकी ओर से भी जो भी सिचुएशन होगी उसको भी आप आकलन करेंगे, उसका भी एनालाइज करेंगे, उसको भी अपनी चीज़ों को भी करेंगे और कुछ ना कुछ आपके सामने चीज़ पॉजिटिव रिजल्ट के रूप में आएगी 18 से लेकर 30 सितंबर के बीच। तो प्रिय साथियों, ये थी चर्चा आप वृषभ लगन राशि के जातकों को लेकर के, यानी कि आप वृषभ लगन राशि के जो जातक हैं उनका जो मंथली लव राशिफल है जो कि september 2024 से संबंधित है, उसको लेकर के ये चर्चा आपके साथ हमने की है कि आप वृषभ लगन राशि के जातकों को अपनी लव लाइफ से रिलेटेड किस प्रकार के रिजल्ट्स इस महीने में मिलने की संभावना बन रही है। और हम ये आशा करते हैं कि जो भी चर्चा हमने ग्रहों की स्थिति के आधार पर जो संकेत हैं हमने आपके साथ की है साझा, आपको ये पसंद आएगी। तो अगर आपको पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल भी हमारा सब्सक्राइब अवश्य कर लें, और अगर आप इस वीडियो को दूसरे लोगों में शेयर भी करते हैं तो और लोग भी इस जानकारी का लाभ ले सकेंगे। साथियों, ये भी आपसे बताना चाहते हैं कि अगर जो भी आने वाले दिनों में हमारे वीडियोज़ एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं, वो भी अगर आप उनको भी चाहते हैं कि आपके पास आएँ और आप उन सभी वीडियोज़ का समय पर लाभ ले सकें, तो फिर बेल आइकन को भी ज़रूर पुश कीजिए। इसी के साथ अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।